दोस्तो मेरे यूटूब चैनल पर आपका सवगत है अगर आप मेरे यूटूब चैनल पर नहीं है तो मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर दिए फिलीज और देखे पांप लांडेशन में कैसे खाद दिया जाता है मलेसिया में पांप लांडेशन का काम में खाद कैस कैसे खाद दिया जाता है यह देखिए अगर आप मलेसिया पामपलान डेशन का काम में आना चाहते हैं तो इसी तरह आपको खाद भी देना पड़ेगा फल भी काटना पड़ेगा तो आज अप लोग के लिए खाद कैसे दिया जाता है इस पर इस टॉपिक में आपको वीडिय निकाल के दे रहा है कि अधर खाद दिया हो गया अभी वह आगे जा रहा है बंदा देने के लिए चचलिए उसके पास जाते हैं वह इससे खाद देता है आप लोगो दिखाएंगे आलेशी आना चाहते हैं तो इसी तरह आपको खाद देना पड़ेगा कोई मेहनत का काम नहीं यह देखे बालती है 15-20 kg इसमें 15-20 kg वजन होगा खाद का और इससे ही मतलब देना पड़ेगा आ अधिविभी है कंदे में देखें वाय यह से यह किया जाता है कंदे में रखा जाता है और इक मग भी है मग से ठीक दिया जाता है यह थोड़ा सा खाद को अबी इदर वह यह साइड में देगा पत्ता के ऊपर भी देना पड़ेगा कि यह खात देने से जल्दी सड़ जाता है नहीं तो फिर वह पत्ता ज्यादा हो जाएगा फ़िकाभेividades नहीं इसलिए फातिकों पर भी खात देना पड़ता है अलहकंग कि पेढ़ के लिए देता है लेगिन वेचाव देना पड़ेगा कि प्रकषी मुझे स्टाइड में नहीं देता है यह बीचОँ बीस देता है अंक में लेके जितना मतलब बोरा देगा जितना गोनी देगा उस हिसाब से लोग का पैसा मिलता है यह भाई सब खड़ा है पूशते हैं इसको कितना एक बोरा खात देने का कितना रुप्या देता है आप लोगा कितना रिंगित देता है यहां पर दो बंदा दिन में कितना य एसा है पांच रिंगित देता है मालेसिया का और 40 पचास दो बंदा मिलके दे देता है वो भी ज्यादा टाइम ने लगता है यह लोको लगवग बारा गजता खतम कर देता है ना एक आरा बाराबे यह लोगका खतम हो जाता है यह देखिए मलेसिया में पाम प्लांडेशन का काम में आईएगा तो खाद देना भी बहुत आसान है बहुत आसान है यह काम यह देखिए 20-25 किलो का यह होगा खाद बाल्टी में आता है यह 25 किलो का लगभग यह देखिए पीछे पीछे जा रहे हैं आप मेरा वीडियो में बने रही है और बंदे लोग खाद देरा तो लोग से भी मिलके देखेंगे और चली आपको दिखाता हूं बहुत इधर देखिए यह पहाड पहाड़ी इलाका है इधर हम लोग देखे आ चुके हैं वह खाली जो गोनी है ना उसको बाद में फिर एकटा किया जाएगा अभी खाद देते जी जा रहा है खाद पूरा जब वो लोग का 40-50 गोनी हो जाएगा बोरा हो जाएगा उसके बाद यह लोग फिर सब को एक जागा जामा करेके फिर मतलब रूम चला जाएगा अपना भी तो आख गशाँ साते हैं लुघ बढ़ में में कितना जाता है कितना जाता है चलिए वह लोग से पूछेंगे अभी इसiénे सबिखंगर हो उसका बाद में तो कितना जाता है कि चार-पांचेचार आजाता है भाई सही सही बोलिए भाई आप लोग को देखेगा इंडिया में कितना आप लोग का सही सेलरी आ जाता है भाई कि तीन हजर तक सेलरी आता है 3051 तक सेलरी आता है वह दिखिए यह बाई सही बात बोला है 305ु तक आता है और आरमका भी काम पूरा त्याशाह डूप गिर रहा है इसको फेकना ज्याधा पड़ता है तो खाले के खड़के दें रगता है और इसको ज्याधा मेहनत करना पड़ता है एक यह तो आसे दिखिये बगान मलेशिया का पांप लांडेशन का यह देखिए अभी यह लोग का काम खतम हो जाएगा तो चलिए फिर आपको दिखाते हैं यह लोग का काम खतम हो जाएगा मात्र एक यह गोनी बचा हुआ है मात्र एक धी गोनी बचा हुआ आगे देख सकते हैं यह वाला गोनी एक ही बचा हुआ है यह लोंका फिर अभी चुटी होने वाला है रोगया अभी यह लोग στο 20 फेकता नहीं है कि यो लोगा 40 गोनी में 11 बारा बज़े तक फेक देता है लोग 40 गोनी दोना बंदा मिलके उसके बाद एलोगुरूम चला जाएगा 11 बज़ गिया है अभी एक गोनी बचा हुआ है फेक देगा अभी एक ही गोनी बचा हुआ 11 बज्चुका है भाई यहां कमाल अभी देखे दूब कितना है सुबह का भी मौसम है दो पहर होने जा रहा है भी सूर्य उपर में है आभी साइड में भी देख सकते हैं पहाड है पुरा एक श्यक्रे करने के लिए हहां पर पानी पानी जम्माकर कर दो रहता है टेंगी छाद दिया हुआ अभी लोग का खतम हो गया अभी रूम जाएगा लाक बलास यह दिखिए भाई लोग भाई अभी जा रहा है अभी उसका काम खतम हो गया इससे पुषथे हैं भाई साहब से कितना मेहने में सब लोग रहते हैं वाई साथ महेना हो गया इंडिया से आने से तब अच्छा खसा पैसा कमाते हैं आप लोग मतलब खात देगे मलैसया में अगर कोई आना चाहत है तो क्या बोलिएगा क्या आएगा आएगा कंपनी अच्छा देखके आना चाहिए अगर सही से कंपनी देखके आईएगा तो काम भी अच्छा होगा। पैसा भी इनकम हुगा मलैसया में पैसा भी है ऐसा नहीं है पैसा भी है लेकिन अच्छा कमपनी देखा आये तो अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे ने है तो पमेरी यूट्यूब कर देजिये और मेरा यूट्यू चैनल को subscribe करके मेरा प्लीस सपोर्ट किजिए आप लोगों मैं पामप्लान्डेशन का डेली वीडियो अपनी खरता हुँ में अच्छी बात है मलेशिया मैं पामपलान्डेशन का आप लोगों अगर आप मलेशिया आना चाहते हैं तो मैं मैं हाकीकत आपको दिखाता हूँ ऐसे नहीं किसी से जो नहीं भाई कम पगार मिलता और ज्यादा बोलके ऐसे छोड़ना वीडियो सची बात दिखाना और आपको मालेसिया आने से पहले आपको सची सची मतलब घर यहां पर जो दिखाई जाता है पांप लांडेशन का काम कैस सब्सक्राइब कर दिए तो चलिए भाई बस आज के लिए इतना ही चैनल को सब्सक्राइब कर दिए